Welcome to Discover Talent friends, मैं आपका होस्ट विनोद आज आपके लिए लेके आया हूँ MsExcelBasics tutorial 2। सो यहाँ पे हम क्या करने वाले हैं, Home tab है यहाँ पे हम clipboard and Font family देखने वाले हैं। So without further delay let's get started. Back दोस्तों, so this is the basic Excel sheet. अगर आपको पता नहीं है Excel कहाँ पे यूज़ होता है, किस तरह से हम यूज़ करने वाले हैं, एंड आप you know novice हो, आपको पता नहीं है एग्जैक्टली Excel कहाँ पे यूज़ होता है, उसका यूज़ क्या है, तो आप मेरी प्रीवियस वीडियो देख सकते हो, no harm to in it. ठीक है, अगर आप न्यू हो इस चैनल में तो मैं आपको एनकरेज करूंगा, तो please go and subscribe my channel. So this is the Excel basically, right, as you know. यहाँ पे मैं देखने वाला है, यहाँ पे home tab के अंदर अगर हम देखेंगे ये कुछ चीज़ें हैं, राइट। अब ये क्या होती है ये सब चीज़ें, राइट, ये मैं आपको बताने वाला हूँ, राइट। मैं कुछ कंटेंट टाइप कर देता हूँ ताकि ये ऑफिस you know हम लोग यहाँ पे MsOffice जो है ये में काम कर सके, राइट। सो मैं कुछ नेम टाइप कर दिया यहाँ पे, then particular you know just rough name Ram Shyam kind of you know ये डाल रहा हूँ मैं कुछ ऐसे नाम, ठीक है। ये कंटेंट कैसे टाइप करते हैं अपन, जस्ट एक नॉर्मल कर्सर यहीं पे रख दो, आप कुछ भी टाइप करो, ठीक है, कीबोर्ड के साथ, एंड then enter पे प्रेस करो तो आपको नीचे नीचे ये ड्रैग करते लेके जाएगा। इसे थोड़ा जूम कर देता हूँ ताकि आप इजीली देख पाओ और वीडियो मेरी ब्लर ना हो, ठीक है। अब इसे क्या कहते हैं, राइट, अब मुझे इसे कॉपी करना है, इसको, हर एक चीज़ को, राइट। अगर मैं मैनुअली टाइप करूंगा, सेम चीज़ें मुझे यहाँ पे भी लिखनी है, तो मैं लिखूंगा नहीं उसे मैनुअली, तो मैं क्या करूंगा, इसे सिलेक्ट करूंगा, कट करूंगा, यहाँ पे रख के पेस्ट पे क्लिक करूंगा, तो यहाँ से चीज़ हट के अगर आप देखोगे तो सी थ्री तक आ जाएंगे, ठीक है। So this is the basic cut का यूज है, ठीक है। अब मुझे इसे कॉपी करनी है, कॉपी, कॉपी एज एन उसका दो क्लोन निकालेगा, राइट, मतलब दो चीज़ें करेगा। इसे कॉपी किया मैंने, then यहाँ पे रख रहा हूँ एंड then paste पे क्लिक। सो मुझे चीज़ें यहाँ पे भी मिली एंड then यहाँ पे भी मिली। This is called copy and paste. अब format painter, what is that format painter, ये क्या है? यहाँ पे अगर मैं येलो कर दूँ इस चीज़ को एंड then यहाँ पे सिलेक्ट करके यहाँ पे क्लिक करके ये सिलेक्ट कर रहा हूँ, ठीक है। तो इससे क्या हुआ, इससे ये हुआ, यहाँ पे जो फॉर्मेटिंग है, ठीक है, सपोज मेरे पास आ, मैं कलर कुछ अलग वे में देता हूँ तो आपको इजी वे में समझ आ जाएगा।
ठीक है। अभी ये मेरे पास सपोज ये मेरे पास छोटा डेटा है, राइट, तो इसलिए कुछ इतनी दिक्कत नहीं है मेरे पास, मैं डायरेक्टली जाके यहाँ से चेंज कर सकता हूँ। बट what अगर आपके पास कुछ बिग डेटा हो, राइट, तो उस तो में आप क्या करोगे, हर टाइम मैनुअली जाके आप नहीं कर पाओगे, राइट। तो उसके लिए आप क्या करना है, सिंपल वे में इसे सिलेक्ट करा, राइट, फॉर्मेट पेंटर पे क्लिक करना है आपको, एंड then यहाँ पे क्लिक करना है। सो ये जो फॉर्मेटिंग होगी आपकी यहाँ पे, वो आपको यहाँ पे रिप्लिकेट हो जाएगी, ठीक है। मैं कंट्रोल जेड कर रहा हूँ, ठीक है। अभी मुझे सेम फॉर्मेटिंग यहाँ पे देनी है, तो यहाँ पे क्लिक किया। कूल। नेम रिक्वायरमेंट की जरूरत नहीं दोस्तों, अगर मैं यहाँ पे लक्ष्मण भी लिख दूँ, ठीक है, uh, या फिर you know मैं कंट्रोल जेड करता हूँ, राइट, यहाँ पे अगर मैं लक्ष्मण भी लिख दूँ एंड फॉर्मेटिंग मुझे चाहिए इस तरह की, राइट, तो ये फॉर्मेटिंग मुझे यहाँ पे चाहिए, तो क्या करना है, जस्ट एक यहाँ पे सिंपल, यहाँ पे you know naming is not matter, यहाँ पे मैटर नहीं करती नेमिंग, यहाँ पे फॉर्मेटिंग जो आप दे रहे हो वो फॉर्मेटिंग इजी वे में मैटर करती है, ठीक है। uh, तो ये मैंने home tab में clip board फंक्शन पूरा क्लियर कर दिया, राइट। ये आपको उम्मीद है वीडियो समझ आई होगी clip board वाली, ठीक है। अब हम आएंगे font family. So what is a font family? So name is very nice, you know, यहाँ पे कुछ शॉर्टकट की आप देखोगे तो ये कुछ कंट्रोल शिफ्ट एफ प्रेस करोगे तो आप इजीली इसे यूज कर पाओगे। कंट्रोल शिफ्ट एफ प्रेस कर रहा हूं मैं, ठीक है, तो ये कुछ तरह से कुछ आ गया डायलॉग बॉक्स। बट मुझे you know detail level में जाना नहीं है, जैसे आपको मैं शॉर्टकट किस कैसे याद करते हैं मैं बता रहा था, ठीक है, बस मुझे जाना नहीं उस चीज़ में, सिंपल। तो ये क्या है, Font फैमिली, यहाँ पे कैलिब्री वगैरह सब लिखा हुआ है, भाई क्या होता है मुझे पता नहीं है, राइट। जो बेसिक्स मेरे भाई लोग हैं यहाँ पे देख रहे हैं तो उनके लिए मैं बता रहा हूँ। कैलिब्री पे क्लिक करना है यहाँ पे, देन यहाँ पे आगे देखोगे तो ये कुछ कंटेंट मेरा नेमिंग कन्वेंशन चेंज हो रहा है। दोस्तों Font बहुत ही मैटर करता है जब आप डेटा विजुअलाइज करते हो, right, data visualisation specially M I S work में डेटा जब भी हमें विजुअलाइजेशन करना होता है, अ, उस तरह पे you know Font बहुत ही ज़्यादा मैटर करता है, राइट। इस तरह से आप देखोगे ये कुछ चेंज नहीं हुआ, यहीं पे चेंज हुआ, ठीक है। अगर मुझे सेम फॉर्मेटिंग यहाँ पे भी देनी है तो मैं क्या करूँगा, अगेन फॉर्मेट पेंटर, ये सिंपल। सो ये जो है ये साइज के लिए है। अगर यहाँ पे मैंने स्क्रीन जूम कर रखी है दोस्तों तो इसलिए आपको इतना इफेक्ट नहीं दिख रहा होगा, बट अगर मैं यहाँ पे क्लिक करूँ ये बात, राइट, ये कुछ जूम हो रहा है। दोस्तों अगर आप देखोगे, अ, मैं जैसे Font बढ़ा रहा हूँ तो मेरा कुछ शाम जो नेम है, ठीक है, वो पीछे मर्ज हो रहा है, ठीक है, अगर आप नोटिस कर रहे हो, बट यहाँ पे दिख रहा है। अब मुझे वहाँ पे यहाँ पे सेम लेके आना है, बट यार you know ये कुछ इसके ऊपर जा रहा है, राइट। तो कैसे करेंगे इसे, सिंपल है, कोई दिक्कत नहीं है हमें, जस्ट एक, अ, यहाँ पे क्लिक करना है, राइट, यहाँ पे क्लिक करें आप, यहाँ पे क्लिक करने के बाद डबल क्लिक पे क्लिक करना है, सिंपल।
राइट। ये पूरा फिट हो जाएगा ऑटो फिट में, ठीक है। यहाँ पे आप देखोगे तो सेम वे है, इंक्रीज करेगा। यहाँ पे आप डिजिट से प्रेस कर रहे हो, बट यहाँ पे आपको इजी वे में स्मूथली कर सकते हो। And then bold, italic, underline, आपने बहुत बार सुना होगा बोल्ड, you know text को बोल्ड कर दो यार, ठीक है। बोल्ड एज थोड़ा सा थिकनेस ला दो यहाँ पे, ठीक है। तो ये कुछ थिकनेस ला रहा है। uh, मैं अगर Font अलग सा चूज करूँ तो आपको बेटर वे में समझ आ जाएगा। एंड then इसका फॉर्मेटिंग भी निकाल देता हूँ ताकि आपको समझ आ जाए, ठीक है। बोल्ड हटा दिया, ये ये बात, राइट। बोल्ड इटैलिक आपको थोड़ा सा क्रॉस करेगा वो कंटेंट को, राइट, थोड़ा इटैलिक हो रहा है। एंड then underline, italic हटा देता हूँ, अंडरलाइन, ठीक है। इस प्रकार से कुछ आ गया आपको, ठीक है। Font इसका चेंज कर देता हूँ, एंड then यहाँ पे जाना है मुझे, यहाँ पे आप देखोगे तो डबल अंडरलाइन अगर देनी है तो कुछ डबल अंडरलाइन पे आप दे सकते हो, ठीक है। ये यहाँ पे है बॉर्डर्स, ठीक है। अब you know मेरे पास कुछ कंटेंट है या फिर किसी चीज़ को मुझे बॉर्डर देनी है, राइट, टेबल्स वगैरह है, right. So name, employee employee ID डाल दो या फिर you know sheet to मैं लेता हूँ ताकि मेरा फॉर्मेटिंग को रिप्लिकेट ना हो। Employee number, name, salary, whatever it is, you know content आप जो लो, ठीक है। वन टू थ्री मैं डाल रहा हूँ, जोकर, ठीक है, सैलरी फाइव थाउजेंड समथिंग लाइक। इसे जूम करता हूँ थोड़ा सा ताकि मैं आपको बता सकूँ। इसे मैं अगर क्लिक करूँ यहाँ पे तो ये बॉटम पे अगर देखोगे तो बॉटम में थोड़ा सा एक लाइन आ जाएगा, ठीक है। अब ये दिखेगा कहाँ पे मुझे, राइट, यहाँ पे तो हर जगह पे लाइन है, ठीक है। अगर आप देखोगे तो ये दिखेगा कहाँ पे, यहाँ पे व्यू में मैं जाके एक बार इसे इस you know grid lines को हटा देता हूँ, ठीक है। जो स्प्रेडशीट होती है उसे मैंने खाली हटा दिया ताकि मैं आपको अच्छे से उसे एक्सप्लेन कर सकूँ, राइट। इसे अंडर ये ऑटोमेटिकली ऐसे कुछ बॉर्डर आ गया उसे, ठीक है। एंड then इस तरह से कुछ देखोगे आप, यहाँ पे रखूँ तो आ जाएगा, करेक्ट। सो इस तरह से आप खाली उसे बॉर्डर दे सकते हो। अब उसे थिकनेस कितनी चाहिए, राइट। मैं मोस्टली प्रेफर करता हूँ ऑल बॉर्डर्स, ठीक है। टेबल मेरा पूरा ऑल बॉर्डर्स में आ जाएगा, ठीक है। एंड then draw, अगर आपको ड्रॉ करनी है बॉर्डर्स तो आप बॉर्डर को भी ड्रॉ कर सकते हो अगर आपको जिस प्रकार चाहिए, राइट।
देन यहाँ पे आप जाओगे तो यहाँ पे ये कुछ बॉर्डर का कलर है, आपको कुछ कलर आ जाएगा इस तरह से। सिंपल है, कंप्लीट योर चॉइस दोस्तों। यू नो आपकी क्रिएटिविटी कैसी है, आप किस तरह से सोचते हो, कंप्लीट योर ओनरशिप, ठीक है। मैं अगर शीट थ्री ओपन करता हूँ ताकि मैं आपके आगे वाले ऑप्शंस बता सकूँ। अब इसमें क्या होता है, ये मेरा कुछ सेल्स मैं सिलेक्ट कर रहा हूँ, कुछ नहीं, आपको कर्सर पे क्लिक करना है एंड देन माउस को छोड़ देना है। यहाँ पे ये सिलेक्शन हुआ, ये क्लोज, कर्सर सिलेक्ट कर रहा हूँ, आई मीन कलर सिलेक्ट कर रहा हूँ, सॉरी। एंड देन ये कुछ ए कलर बोल रहा है, ए मतलब as an your font colour, ठीक है, ये बैकग्राउंड कलर, ठीक है। ये डिब्बा आपको दिख रहा है, यहाँ पे आपको फिल कलर कर देता है वो। अगर मुझे यहाँ पे कुछ और फिल कराना है मोर कलर के साथ में, तो मैं कुछ इस तरह से कलर्स वेरिएशन उठा के फिल कर दूँ, सिंपल। एंड देन मुझे इस पे कुछ लिखना है अगर, तो मैं लिख दूँ how are you, right. Colour भी उसका चेंज हो गया। मैं कलर यहाँ पे भी चेंज कर सकता हूँ। कुछ टाइप करने के बाद में मुझे खाली सिंपली यहाँ पे क्लिक करना है, विजिबल नहीं हो रहा है तो मैं यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ। उम्मीद है दोस्तों आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। इसमें मैंने बेसिक से to clipboard and font family cover कर रखी है। आपको अगले ट्यूटोरियल में दिखाऊंगा alignment function and number series. So and thanks for watching.